अर्जुन उवाच कैर्लिंगे स्त्रीन गुणान एतान अतीतो भवति प्रभो किमाचारः कथम च एतान स्त्रिगुणान अतिवर्तते। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के चौदहवें अध्याय का इक्कीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अर्जुन उवाच, अर्थात अर्जुन बोले, कैर लिंगे स्त्रीन गुणान एतान, अर्थात कैसे संकेत ये तीन गुणों के परे अतीतो भवती प्रभो, अर्थात हो जाने वाले के होते हैं, हे प्रभु। कीमाचारः कथम च एतांस, अर्थात क्या और कैसे आचरण ऐसे त्रिगुणान अतिवर्तते, तीन गुणों के परे हो जाने वाला करता है। तो यहाँ पर अर्जुन प्रकृति के जो तीन गुणों से परे हो जाने वाले व्यक्ति होते हैं उनके विषय में श्री कृष्ण के समक्ष एक प्रश्न रख रहे हैं। तो अर्जुन यहाँ पे श्री कृष्ण से पूछते हैं कि जो ऐसा व्यक्ति होता है जो कि तीन गुणों के परे जा चुका है, उसके क्या संकेत होते हैं, उसका जीवन में आचरण कैसा होता है, वह जीवन में किस प्रकार से अपना व्यवहार करता है। तो ये प्रश्न यहाँ पर अर्जुन श्री कृष्ण के समक्ष रखते हैं। तो ये जो प्रश्न यहाँ पर अर्जुन का है ये वास्तव में इसलिए रखा गया है क्योंकि इस संसार में अपना जीवन जीते हुए हम सभी वास्तव में इन गुणों में इतने गुंध चुके हैं, इनसे इतने हम आसक्त हो चुके हैं कि हमारे लिए ये कल्पना करना ही मुश्किल है कि कैसा ऐसा व्यक्ति होगा जो कि इन गुणों के परे होगा। आप ही सोचिए ना कि हम क्या सोचते हैं, हम तो यही सोचते हैं कि हम अपना शरीर हैं। अब थोड़ा सा यदि कोई व्यक्ति और ज्ञानी हो जाए तो सोचता है कि अच्छा ठीक है, मैं अपना शरीर नहीं हूँ, ये शरीर तो ऐसे ही है, किंतु मैं अपना मस्तिष्क या मैं अपना मन हूँ। आज के समय विज्ञान में भी आप देखिए कि लोग यही सोचते हैं कि जो हमारी चेतना है वह हमारे मस्तिष्क से उत्पन्न होती है, तो हम अपना मन है। या जैसे बोला गया था कि मैं सोच सकता हूँ इसलिए मैं हूँ, I think therefore I am, इस प्रकार से बोला जाता है ना। तो हो क्या रहा है, जो लोग मस्तिष्क से भी परे जाते हैं वो सोचते हैं कि जो मेरी विचार प्रक्रिया है वो मैं हूँ, जो मेरे विचार हैं, जिस प्रकार से मैं सोचता हूँ, जो मेरी प्रवृत्ति है, यदि मैं क्रोध करने वाला व्यक्ति हूँ तो मैं क्रोधी पुरुष हूँ, मनुष्य हूँ। यदि मैं कुछ नया करने वाला हूँ तो मैं नवीनता वाला पुरुष हूँ, या मैं बहुत ही क्रिएटिव व्यक्ति हूँ, इस प्रकार से सोचते हैं। या कोई सोचता है कि अच्छा यही मेरा स्वभाव है, मुझे बहुत जल्दी क्रोध आ जाता है, या मैं बहुत जल्दी उत्साहित हो जाता हूँ, या मुझे जो है, मैं ऐसा व्यक्ति हूँ जो कि करुणा से भरा हुआ है तो करुणा वाला व्यक्ति हूँ मैं। तो अपनी भावनाओं को हम साथ में लेकर के स्वयं की पहचान उससे जोड़ लेते हैं। तो ये क्या हो रहा है वास्तव में? ये हम अपने गुणों से ही तो तादात्म्य कर रहे हैं ना, प्रकृति के गुणों से तादात्म्य कर रहे हैं। तो व्यक्ति जो है वह इतना भ्रमित हो चुका है कि वह यही सोचता है कि मैं ये जो गुण है यही हूँ वास्तव में। वह ये समझ समझ ही नहीं पाता है कि मैं वास्तव में इन गुणों के परे जो अपरिवर्तनशील है, अव्यय है, वो हूँ वास्तव में। क्यों? क्योंकि ये गुण जो है तो हमारे परिवर्तित हो सकते हैं। हम आज एक गुण से तादात्म्य करेंगे तो हमारे उस प्रकार के गुण हो जाएंगे, यदि हम दूसरे गुण से तादात्म्य करने लगेंगे तो हमारे दूसरे गुण हो जाएंगे। किंतु हम इसकी कल्पना ही नहीं कर पाते। तो इसलिए हम अपने कर्मों को कैसे करते हैं? यही तो सोचते हैं ना हम कि अरे मैंने ऐसे किया क्यों? क्योंकि मैं ऐसा व्यक्ति हूँ। मैंने क्रोध किया क्योंकि मैं क्रोधी व्यक्ति हूँ। मैंने निर्माण किया क्योंकि मैं संरचना ना करने वाला व्यक्ति हूँ, है ना। मैंने करुणा की क्योंकि मैं एक करुणामयी व्यक्ति हूँ। तो इस प्रकार से हम सोचते हैं। तो ये जो विचार हमारे होते हैं ये ऐसे ही होते हैं क्योंकि हम भूल गए हैं कि हम वास्तव में क्या है। हम इन गुणों से ही स्वयं को जोड़ चुके हैं और इन गुणों में ही फंसे हुए हैं। तो वो हमारे लिए कल्पना कर पाना ही बहुत कठिन है कि कोई व्यक्ति ऐसे कर्म करे जहाँ कि वह इन गुणों से ही ना जुड़े। अर्थात कोई व्यक्ति क्रोध करे तो क्रोध ही करे, वो क्रोध के लिए ही क्रोध करे, या करुणा करे तो करुणा के लिए ही करुणा करे वह। तो इस प्रकार से कर्म करने वाला जो व्यक्ति होता है वो कैसा होता है, इसकी कल्पना करना हमारे लिए बहुत ही कठिन होता है। इसलिए अर्जुन यहाँ पे ये प्रश्न रख रहे हैं। तो अब श्री कृष्ण जो हैं वह समझाएंगे कि गुणों के परे जो जा चुका है व्यक्ति वह वास्तव में कैसा आचरण करता है। तो यही संदेश यहाँ पर इस श्लोक में था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।